श्राब दोस्तों स्वागत है आपका Amazing 5 में और आज मैं आपको बताऊंगा कुछ ऐसे कारण जिनकी बज़े से हम लोग पूरे दिन बर ठकानती मैसूस करते हैं दोस्तों आज की इस ब्यस्त दुनिया में अपनी सेहत का अच्छे से ख्याल लगबाना हम सब के लिए संबव नहीं हो पाता है इसलिए कभी कभी हम बहुत सी छोटी छोटी गलतियां भी कर जाते हैं जिनकी बज़े से हमें बहुत बड़ी समस्याओं का सामना करना पड़ता है तो आज मैं आपको कुछ ऐसे कारण बताऊंगा जो गलतियां हम हरोज करते हैं और इनका जो है पूरे दिन बर हमें खामियाज़ा उपदना पड़ता है तो हमारा जो सबसे पहला कारण है वो है सुभै का नास्ता दोसो सुभै ऑफिस या स्कूल या किसी भी काम पे जाने के लिए जल्दी जल्दी में हम लोग दो रस या ब्रैट से ही काम चला लेते हैं जो कि हमारी बॉड़ी के लिए बहुत ही खतरनाक हो जाता है देखिए पूरे दिन बर हमें काम करना होता है और लंच सक आपको अपनी बॉड़ी की एनरजी को मेंटेन करके रखना होता है इसलिए ये कमपल सरी हो जाता है कि सुबह सुबह आप एक अच्छा नास्ता लें जिसमें कार्भोहाइड़िट युक्त भोजन जादा हो ठीक है दूसरा हमारा कारण आता है पानी वाटर अगर आप अच्छी तरीके से पानी नहीं पी रहे हैं और जब सेल्स को ऑफसीजन नहीं मिल पाती है तो वो एनरजी प्रोड्यूस नहीं कर पाती है और कम एनरजी की विज़े से हम पूरे दिन पर थकान सी महसूस करते हैं इसलिए मैं आपसे कहूँगा कि आप पानी एक रेगुलर इंटरवर्ट पर लगातार पीते रहें और पानी को जैसे कि मैंने हमेशा बताया कि सिब सिब करके ही पीएं इससे आपकी बॉडी डिहाइडरेट नहीं होगी आप हमेशा रिप्रेश फील करेंगे तीसरा कारण आता है आईरन अगर आपकी डाइट में आईरन युक्त भोजन नहीं है तो आप निश्चे थी ठकान पूरे दिन बर मैसूस करेंगे देखे आईरन का भी सेम पानी की तरह ही रीजन है आईरन जो है वो ऑक्सीजन के जो ट्रांसफर है हमारे ब्लेड में उसके मैसूस करेंगे इसलिए मैं आपसे कोँगा कि आपको अगर लगता थकान मैसूस होती है तो प्रीज ब्लड टेस्स कराईए और साथ ही साथ जो है आईरन युक्त भोजन ज्यादा से ज्यादा लेना से चुड़ू करते हैं तो वो भी आपकी सेहत के लिए बहुत ही रूटीन बनाई है अपना कि आपको आदा घंटा एक घंटा एक्सराइज करनी है उसके प्रति आप इतना पागल मत बनिये कि आप पूरे दिन पर एक्सराइज पर ध्यान दे रहें अगर आप ऐसे करेंगे तो आपकी बाड़ी बहुत जादा थक जाएगी और आप जो लगाया गया है कि ऐसा करने से हमारे दिमाग की संबेदन चीलता बहुत जादा बढ़ जाती है जिससे हमारी नीन पूरी नहीं हो पाती है या फिर हमें एक हेल्वी नीन नहीं मिल पाती है और हम दिन बर ठकान से फील करते हैं और फिर हम सोचते हैं कि एक अच्छी नीन ले साथ ही साथ आपका टहलना भी हो जाएगा देखे छटा और लास्ट कारण जो हमारा आता है वो है अलकोहल कॉफी कुछ लोगों की रात में सोने से पहले अलकोहल पीने की और कॉफी पीने की आदत पड़ गई है उनको यह लगता है कि जब तक हम कॉफी नहीं पिएंगे या पिर अलकोहल ने पिएंगे तो हमें नीद नहीं आएगी जबकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है आपने एक अपने दिमाग में धारना बना रखी है कि मुझे चाय पीकर या कॉफी पीकर या पिर अलकोहल पीकर ही नीद आएगी जबकि इन तीनों का सेवन करने से हमारा रिलाक्स स्टेज में नहीं जा पाता है और आप भले ही सो जाते हैं पर हमें एट हेल्दी नीद नहीं मिलती है जिसकी बज़े से आप सुभा जो है सिर में भारी पण सा महसूस करेंगे आप दिन बर जो है ठकान सी महसूस करेंगे आपको पूरे दिन बर ये लगता रहेगा कि आपको नीन नहीं आ रही है इसलिए रात में अलकोहल का प्रयोग या कॉपी का प्रयोग या फिर आप चाय का प्रयोग ना करें मैं आपसे यही कौँगा अगर आप रात में चाय कॉपी या इसकी जगें पे दूद पीते हैं तो वो आपके लिए बहुत अच्छा है आपको बहुत जादा फाइदा होगा और दूद में साथ में अगर आप हल्दी डाल लेते हैं तो ये और भी सोने पे सुहागा वाले काम हो जाएगा तो तो ये थे कुछ है कारण जो मैंने आपको बताए जिसकी मज़े से आप पूरे दिन बर तकांसी महसूस करता हूं उमीद करता हूं कि आपको ये जानकारी पसंद आई होगी तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें स्वस्त बन करें रही है और अपना ध्याम रखिये